C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की पाठ्यपुस्तक दूर्वा, भाग एक।
बीसवां पाठ। पृष्ठ संख्या एक सौ एक से एक सौ तीन। चिट्ठी। प्रस्तुत है पाठ चिट्ठी। चिट्ठी में है मन का प्यार, चिट्ठी है घर का अखबार।
चिट्ठी में है मन का प्यार, चिट्ठी है घर का अखबार।
इसमें सुख दुख की हैं बातें, प्यार भरी इसमें सौगातें।
इसमें सुख दुख की हैं बातें, प्यार भरी इसमें सौगातें।
कितने दिन कितनी ही रातें तय कर आई मीलों पार।
कितने दिन कितनी ही रातें तय कर आई मीलों पार।
यह आई मम्मी की चिट्ठी, लिखा उन्होंने प्यारी किट्टी।
यह आई मम्मी की चिट्ठी, लिखा उन्होंने प्यारी किट्टी।
मेहनत से तुम पढ़ना बेटी, पढ़ लिख कर होगी होशियार।
मेहनत से तुम पढ़ना बेटी, पढ़ लिख कर होगी होशियार।
पापा पोस्ट कार्ड लिखते हैं घने घने अक्षर दिखते हैं।
पापा पोस्ट कार्ड लिखते हैं, घने घने अक्षर दिखते हैं।
जब आता है बड़ा लिफाफा, समझो चाचा का उपहार।
जब आता है बड़ा लिफाफा, समझो चाचा का उपहार।
छोटा सा कागज़ बिन पैर, करता दुनिया भर की सैर।
छोटा सा कागज़ बिन पैर, करता दुनिया भर की सैर।
नए नए संदेश सुनाकर, जोड़ रहा है दिल के तार।
नए नए संदेश सुनाकर, जोड़ रहा है दिल के तार।
इस कविता के कवि हैं प्रकाश मनु। अभ्यास। शब्दार्थ।
चिट्ठी,
पत्र, खत,
सौगात,
उपहार,
अखबार,
समाचार पत्र।
लिफाफा,
कागज़ की थैली जिसमें रखकर पत्र भेजा जाता है।
होशियार,
चतुर, चालाक,
उपहार,
भेंट,
संदेश।
विशेष खबर। भावार्थ, चिट्ठी में मन का प्यार है। वह घर का अखबार भी है। इसमें सुख दुख की बातें और प्यार भरी सौगातें होती हैं। चिट्ठी मीलों दूर पहुँच जाती है। मम्मी की चिट्ठी आई है। उन्होंने लिखा है कि प्यारी बिटिया किट्टी, तुम मेहनत से पढ़ना लिखना, पढ़ लिख कर तुम होशियार हो जाओगी। पापा पोस्ट कार्ड में घर भर की बातें लिखकर भेजते हैं। जब बड़ा लिफाफा आता है तो समझो चाचा का उपहार आ गया। छोटा सा कागज़ बिना हाथ पैर के दुनिया की सैर करता है। नए नए संदेश सुनाकर चिट्ठी दिल के तारों को जोड़ती है। एक, कविता की पंक्तियाँ पूरी करो। एक, चिट्ठी में है मन का प्यार। दो, मेहनत से तुम पढ़ना बेटी। तीन, छोटा सा कागज़ बिन पैर। दो, समान अर्थ वाले शब्दों को मिलाइए। पहले स्तंभ में शब्द हैं मेहनत, सैर, होशियार, सौगात, पत्र। दूसरे स्तंभ में शब्द हैं भ्रमण, भेंट, परिश्रम, चतुर, चिट्ठी। उदाहरण के लिए मेहनत शब्द का मैंने मिलान किया है परिश्रम से। इसी प्रकार आप अन्य शब्दों का मिलान कीजिए। तीन, इन शब्दों का अपने वाक्यों में प्रयोग कीजिए। सैर, संदेश, उपहार।
चार। कविता के आधार पर इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक, चिट्ठी को घर का अखबार क्यों कहा गया है? दो, चिट्ठी बिना पैर दुनिया की सैर कैसे कर लेती है? तीन, मम्मी ने चिट्ठी में क्या लिखा है?
दूर्वा भाग एक। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कलाकार प्रवीण शर्मा, तिलक राज, राजेश आहूजा और सत्यश्रवा शर्मा। ध्वन्यांकन बटी लैंगलिंगडो तथा निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.